ध्वनि और संगीत हमारे रोज के जीवन के अनुभव हैं। हमारे कान ध्वनि पहचानते हैं, जैसे हम आँखों से प्रकाश और रंग पहचान सकते हैं। पहले हम ध्वनि निर्माण यंत्रणा के बारे में जानकारी लेते हैं। ध्वनि के बारे में अधिक अध्ययन करने से पहले इन संकल्पनाओं को पुनः एक बार देखना और उन्हें दोहराना उचित रहेगा। ध्वनि, संगीत और सुनना, इसके बारे में समझने के लिए हमें तरंगों का भौतिक शास्त्र का आधार आवश्यक होता है। मूलभूत भौतिक शास्त्र के नियमों के इस्तेमाल से ध्वनि तरंगों के स्वभाव, गुणधर्म और वर्तन समझते हैं। एक नाप पट्टिका अर्थात स्केल लेकर टेबल के पास चुस्त रीति से पकड़ लें। दूसरा नोक नीचे खींचकर छोड़ दें तो पट्टिका कंपित होगी और ध्वनि निर्माण होगा। कंपित होने वाले नाप पट्टिका की लंबाई कम ज़्यादा की तो ध्वनि भी कम ज़्यादा होगी। पट्टिका का लटकने वाला भाग लंबा होगा तो कम स्तर की ध्वनि निर्माण होगी। अगर लंबाई कम हो तो ज़्यादा स्तर की ध्वनि निर्माण होती है। आप पट्टिका के कंपनों का बारीकी से निरीक्षण कीजिए और उसका ध्वनि स्तर से संबंध जोड़िए। लंबी पट्टिका आहिस्ते आहिस्ते कंपित होती है और उसकी आवृत्ति कम रहती है। छोटी पट्टिका जल्दी से कंपित होती है और उसकी आवृत्ति ज़्यादा रहती है। हम एनिमेशन की सहायता से इसकी और खोज करेंगे। नाप पट्टिका की आवाज़ आपको सुनाई देगी, लेकिन ध्वनि कैसे दिखता है? हवा के माध्यम से जाने वाले ध्वनि तरंग कैसे दिखाई पड़ते हैं? जब नाप पट्टिका कंपन होता है, तब हवा में रेणुओं की जगह बदल जाती है। आपके कान का पर्दा अंदर बाहर अंतर्बाह्य ढकेला जाता है। विद्युत संकेत मस्तिष्का की ओर भेजे जाते हैं और इस कारण आप पट्टिका की ध्वनि तथा आवाज़ सुन नहीं सकते। ध्वनि तरंग समझने के लिए पास होने वाले हवा के सभी रेणुओं में से आपको एक ही रेणु पर लक्ष्य केंद्रित करना है। हम ऐसे कहते हैं कि पट्टिका प्रत्येक सेकंड में कितनी बार कंपन करती है, इसे वारंवारता कहते हैं। एक सेकंड में होने वाली कंपन संख्या तथा कंपन आप संगीत ध्वनि प्रक्षेपक के ऊपर से सुनते हैं। ये संगीत पहले पुराने जमाने में ध्वनि विस्तारक यंत्र से रिकॉर्ड किया जाता था। ध्वनि विस्तारक यंत्र हवा के रेणुओं की हलचल आपके कान के पर्दे के समान ही रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन उनका पुनर्प्रसारण सुनना मुमकिन हो जाए ऐसे संग्रह कर रखते हैं। जब रिकॉर्ड किए हुए संकेत फिर से चलाए जाते हैं, विद्युत संकेत कान को लगाने वाले यंत्र में रवाना किए जाते हैं, जो स्रोत के समान ही रेणुओं को पुनर्कंपित करते हैं। आपने अगर एकाध संकेत रेणु की ओर ध्यान दिया तो ऐसे दिखाई पड़ेगा वो साइन वेव समान आगे पीछे हिलता है। क्षैतिज अक्ष समय दर्शाता है, जो खड़ा लंब हवा के रेणु का विस्थापन दर्शाता है। केंद्रीय रेखा हवा के रेणुओं की समतोल स्थिति दिखाती है। हवा के रेणुओं के आंदोलन जैसे ज्यादा होते हैं वैसे ध्वनि बढ़ता जाता है। समतोल स्थिति से सबसे ज्यादा विस्थापन होता है, उसे ध्वनि तरंग आयाम कहते हैं। तरंग काल यानी हवा के रेणु को एक बार पूर्णतया आगे पीछे जाने के लिए लगने वाला समय, आगे और पीछे जाने की हलचल को चक्र ऐसे कहते हैं। तरंग काल सेकंड में नापा जाता है। तरंग काल कम किया तो एक बार पूर्णतया आगे पीछे जाने के लिए ध्वनि को कम समय लगता है। हवा के रेणु को जितना कम समय लगेगा उतना उच्च स्वर हम सुन सकते हैं। इसका वारंवारता से बहुत संबंध है। एक सेकंड में होने वाले आंदोलन यानी ध्वनि तरंग की वारंवारता, वारंवारता एकक तथा एक सेकंड में एक चक्र, इसे ही हर्ट्ज कहते हैं। हम फ्रीक्वेंसी साउंड जनरेटर ऐप का उपयोग विविध प्रकार की आवृत्ति सुनने के लिए करेंगे। गतिशील चक्र चिन्ह अर्थात बटन को घुमाकर मिलने वाली ध्वनि की आवृत्ति कम ज्यादा कर सकते हैं। ये स्वर 440 हर्ट्ज आवृत्ति इतना होता है। उच्च स्वरों की आवृत्ति ज्यादा होती है और मंद्र स्वरों की आवृत्ति कम रहती है। ये स्वर 100 हर्ट्ज आवृत्ति इतना होता है। हम जैसे आवृत्ति बढ़ाएँगे वैसे स्तर बदलता रहेगा। हम मानवों को 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति और उच्च 20,000 हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि सुनाई देगी। कुत्तों को 40,000 हर्ट्ज इतनी उच्च आवृत्ति तक ध्वनि सुनाई देती है। ध्यान में लीजिए कि निसर्ग में शुद्ध आवृत्ति मूल्य होने वाले ध्वनि उपलब्ध नहीं है। हम जब संगीत वाद्य बजाते हैं उसमें से निकलने वाली ध्वनि एक ही मूलभूत आवृत्ति पर आधारित अनेक आवृत्ति की होती है। वस्तु के कंपन के कारण ध्वनि का निर्माण होता है। वस्तु के कंपन आसपास के माध्यम के कणों को कंपन गति देते हैं। इस कारण ऊर्जा उसी माध्यम से बहती जाती है। अनुदैर्ध्य तरंग अर्थात ऐसी तरंग जिसमें माध्यम के प्रत्येक कण की हलचल ऊर्जा बहने वाली दिशा को समांतर ऐसी एक ही दिशा में होती है। अनुदैर्ध्य तरंग स्लिंकी में बना सकते हैं। अगर हमने स्लिंकी को आड़े दिशा में खींचा और स्लिंकी के पहली रिंग को आड़े दिशा में छेड़ा तब क्या होगा?
इस बारे में माध्यम की प्रत्येक गेंडुली कंपनीय गति में ले जाती है, जो ऊर्जा बहने की दिशा के समांतर दिशा में रहती है। हवा में ध्वनि तरंग और द्रव पदार्थ में तरंग अनुदैर्ध्य तरंग रहती है, क्योंकि जिस माध्यम से कण भिजवाए जाते हैं, वे ऊर्जा बहने की दिशा को समांतर दिशा में कंपित करते हैं। ध्वनि तरंग निर्माण करने वाला स्रोत कौन सा भी हो, कंपन होने वाली तार तथा ट्यूनिंग फोर्क के कंपन ध्वनि तरंग में अटकाव के कारण माध्यम के कण कण में परस्पर क्रिया के कारण तैयार होने वाली ध्वनि तरंग ये यांत्रिक तरंग होती है। आड़ी तरंग यानी चल तरंग, जिसमें ऊर्जा बहने की दिशा के लंब दिशा में आंदोलन बनते हैं। तालाब में उठने वाली तरंग और रस्सी का हिलना इन्हें आड़ी तरंग कह सकते हैं। फीता तथा रस्सी एक बाजू में पक्का बांधकर दूसरा नोक अगर हमारे हाथ में पकड़ लिया, अगर हमारे हाथ पकड़ लिया तो हाथ ऊपर नीचे हिलाकर आप आड़ी तरंग बना सकते हैं। ध्वनि घन पदार्थ से आड़ी तरंग में जाते हैं। हम कृति, एनिमेशन, सिमुलेशन की सहायता से ध्वनि तरंग के गुणधर्म के बारे में सीखे। सिमुलेशन सॉफ्टवेयर की मदद से ध्वनि के गुणधर्म सेज लीजिए।